वहीं दिल्ली शराब घोटाला मामले में ईडी जबरदस्त एक्शन में है, तो आम आदमी पार्टी भी अभियान चलाकर सरकार पर निशाना साध रही है।
और इन सब के बीच आज सीएम arvind kejriwal की याचिका पर दिल्ली हाईकोर्ट फैसला सुनाने जा रहा है। जस्टिस स्वर्णकांता शर्मा की कोर्ट आज करीब ढाई बजे फैसला सुनाएगी, जिसमें arvind kejriwal ने अपनी गिरफ्तारी और निचली अदालत के कस्टडी को चुनौती दी है।
इसके साथ साथ दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने भी केजरीवाल की एक याचिका पर फैसला आएगा, जिसमें केजरीवाल ने अपने वकीलों से मिलने के लिए अतिरिक्त समय की मांग की है।
वहीं आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ शराब घोटाले में फंसी बीआरएस नेता के कविता को भी आज कोर्ट में पेश किया जाएगा। बीआरएस नेता के कविता की आज न्यायिक हिरासत खत्म हो रही है, जिसे लेकर आज के कविता को कोर्ट में पेश होना है।
जेल में ही बंद रहेंगे केजरीवाल या मिलेगी बेल? दिल्ली शराब घोटाले में केजरीवाल को कितनी राहत? arvind kejriwal की गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली याचिका पर आज दिल्ली हाई कोर्ट फैसला सुनाने वाला है। कोर्ट ने तीन अप्रैल को सुनवाई के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था। आज सबकी निगाहें हाई कोर्ट पर लगी हैं, जहां जस्टिस स्वर्णकांता शर्मा की बेंच फैसला सुनाएगी। कोर्ट में बहस के दौरान केजरीवाल के वकील अभिषेक मनु संघवी ने उनकी गिरफ्तारी को स्क्रिप्टेड बताते हुए गिरफ्तारी की टाइमिंग पर सवाल उठाए थे। केजरीवाल के वकील ने कहा था कि आम चुनाव आ गए हैं, इसलिए ऐसे समय में केजरीवाल की गिरफ्तारी की गई है ताकि वो चुनावी अभियान का हिस्सा न बन सकें और प्रचार न कर पाएं। पीएमएलए के तहत गिरफ्तारी के लायक ईडी के पास कोई सबूत नहीं है। इसका जवाब देते हुए ईडी के वकील एस वी राजू ने कहा कि केजरीवाल के प्रति गवाहों के बयान हमारे पास हैं, इनके अलावा व्हाट्सएप चैट और हवाला ऑपरेटरों के बयान भी हैं। ऐसा नहीं है कि हम अंधेरे में तीर चला रहे हैं, हमारे पास आयकर विभाग का बहुत सारा डाटा भी है। आम आदमी पार्टी दावा कर रही है कि केजरीवाल की गिरफ्तारी बीजेपी के इशारे पर की गई है।
सिर्फ इसी के अंदर वकीलों और कोर्ट के चक्कर काटते रहें, ये पूरी की पूरी भारतीय जनता पार्टी की एक स्ट्रेटजी है जिसके हिसाब से ईडी और सीबीआई और इनकम टैक्स काम कर रहे हैं। एक्साइज मामले में हम लोगों के पास ऐसे सबूत हैं जो ये दिखाते हैं कि जब तक कोई आरोपी ईडी के कहे अनुसार बयान नहीं देता, ईडी उसको जेल में सड़ाती है। एक बयान हो, दो बयान हो, दस बयान हो, ग्यारह बयान हो, तब तक जेल में रखती है जब तक वो arvind kejriwal के खिलाफ जो ईडी चाहती है वो ना बोले।
arvind kejriwal जी कोई पाकिस्तान से लड़ते हुए, चीन से लड़ाई लड़ते हुए जेल नहीं गए। छोटे छोटे बच्चों को नशा परोसने के लिए, एक के साथ एक बोतल हाथ में थमाने के लिए, किताब की जगह शराब की बोतल थमाने के लिए गए हैं। अब arvind kejriwal जी तिहाड़ जेल के सरगना होंगे। तिहाड़ जेल में वो मुख्यमंत्री का सपना देख रहे हैं, अपना साम्राज्य तिहाड़ जेल से चलाने की सोच रहे हैं।
एक तरफ केजरीवाल आज राहत की उम्मीद कर रहे हैं, तो वहीं उनकी तरफ से दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में एक दूसरी याचिका दाखिल की गई है। तिहाड़ जेल में बंद arvind kejriwal ने अपने वकीलों से मिलने के लिए अतिरिक्त समय की मांग की है। केजरीवाल के वकील विवेक जैन ने पिछले हफ्ते सुनवाई के दौरान तर्क दिया था कि केजरीवाल किसी तरह की राहत की मांग नहीं कर रहे हैं, वो सिर्फ कई अदालतों में उनके खिलाफ चल रहे मामलों के संबंध में वकीलों के साथ अतिरिक्त बैठक की मांग कर रहे हैं। शराब घोटाले में बी आर एस नेता के कविता की जमानत खारिज हो चुकी है। वहीं आज उनकी न्यायिक हिरासत भी खत्म हो रही है। आज उन्हें भी कोर्ट में पेश किया जाएगा। इधर शराब घोटाले में आम आदमी पार्टी की परेशानी और बढ़ने वाली है, क्योंकि ई डी का एक्शन लगातार जारी है। ई डी ने सोमवार को आम आदमी पार्टी के विधायक दुर्गेश पाठक से करीब छह घंटे तक पूछताछ की। ई डी का इल्जाम है कि शराब घोटाले का जो पैसा गोवा चुनाव में खर्च किया गया उसमें दुर्गेश पाठक का हाथ था, क्योंकि गोवा चुनाव में दुर्गेश पाठक भी पार्टी के को इंचार्ज थे। सितंबर दो हज़ार बाईस में जब ई डी ने विजय नायर के यहाँ छापा मारा था तो वहां दुर्गेश पाठक भी मौजूद थे। उस वक्त ई डी ने दुर्गेश पाठक का फोन भी जब्त कर लिया था। ई डी ने arvind kejriwal के पर्सनल सेक्रेटरी विभव कुमार से भी पूछताछ की है। उनसे लगभग पांच घंटे तक सवाल जवाब किए गए।
ये धीरे धीरे करके सबको बुलाएंगे, जिनको भी लगता है कि ये उनके रोड़े आ सकते हैं या उनके आ, उनकी जो प्लानिंग है उसमें अड़ंगे खड़े कर सकते हैं, वो सबको बुलाएंगे। ये रुकेंगे नहीं। इनको ऐसा इनका मानना है कि जब तक इनके प्लान और इनका स्ट्रैटेजी ये है कि जब तक पार्टी को ये छिन्न भिन्न नहीं कर लेते तब तक ये करते रहेंगे।
घोटाला इतना बड़ा है कि निश्चित रूप से इसमें जो भी दोषी है वहां तक तो पहुंचने की कोशिश करेगी ही जांच एजेंसी। अब रही बात कि इस शराब घोटाले में आतिशी और सौरभ भारद्वाज, आप दोनों का नाम arvind kejriwal जी ने दिया और आतिशी जी ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दुर्गेश पाठक और राघव चड्ढा जी का नाम दिया। तो मेरा मानना है कि जब ये लोग खुद ही बता रहे हैं कि इस घोटाले में ये ये भी हैं, तो जांच एजेंसी को ये जांच तो करनी पड़ेगी।
लोकसभा चुनाव का प्रचार चरम पर पहुंच गया है। आम आदमी पार्टी को केजरीवाल की कमी खल रही है। ऐसे में आज पार्टी को हाईकोर्ट के फैसले से बड़ी उम्मीदें हैं।